खुश्राम दीद आज हम बना रहे हैं सब्वे चिकन सान्विच सब्वे से सान्विच इंस्पारिट होने के बावजूद इसमें हम फिलिंग और टॉपिंग अपनी पसिल की शामिल करेंगे सबसे पहले हम टिकल्ड हिलेपीनोस तैयार करेंगे इसके लिए आप तीन ये चार हिलेपीनो पिपर्स को बारी बारी काट ले हिलेपीनोस ना होने की सूरत में आप इधर पकोड़ो वाली हरिमिंट के इस्तमाल भी कर सकते हैं इसके बाद एक पान में एक चौथाई टी स्पून चीनी, एक चौथाई टी स्पून नामक, थोड़ी सी हर्ब्स, एक कप पानी और एक कप विनिगर डाल कर हाई हीट पे छोड़ दें अच्छी तरह बॉयल आने के बाद पहले चूलह बंद कर दें इसमें कटी हूँ हिलिपीनोस का इजाफ़ करें और ढखकन ढखके 15 मिनिट छोड़ दें याज रहे कलर फॉरी तोर पे तबदील नहीं होगा लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अब एक्जैक्ट हिलिपीनोस की सूरत आते देखेंगे तया शुदा मिर्चो को एक एर टाइट बॉटल में स्टोर कर लें और अपना बखाय सैन्विच का प्रासिस शुरू करें इसके लिए एक फ्राइर पैन में थोड़ा सा तेल गरम करें और चोटे-चोटे पूर्लिश सिकिन पीसेस टाल दें साथ ही इसमें एक टेबल स्पून शिकिन तिक का मसाला आधा टेबल स्पून लाल मिर्च एक चौथाई टेबल स्पून अज़क लेसिन का पेस टाल कर अच्छी तरह मिक्स कर लें सिकिन तयार होने की सूरत में इस तवे पेसे हटा लें और इसके बाद अपने वेजटिबल स्पून सेयार कर लें वेजटिबल की सेलेक्शन इधर अपने जाके के मताबिक एड़ेस्टिबल है हमने यहां पे सबसे पहले आधे क्यूकंबर को पील करके थिन सर्किलर शेप्स में काटा है इसके बाद एक मीडियम साइस ट्रमाटर को भी लेंधवाइस पारी काटी सेम प्रॉसेस प्यास के साथ भी रिपीट करें इधर हमने सफेद प्यास के इस्तमाल किया है असानी से मिलने वाली लाल प्यास भी इधर इतना ही अच्छा किलदार अदा कर सकती है प्यास के बाद बारी आती है वेल पेपर्स यानी श्रमला में उच्छी लेंधवाइस बारी काटने का प्रॉसेस इधर भी रिपीट करें ओलिफ्स के समाल इधर इत्तिहाई मुनासिब है आखिर में है पप्री सेंविच को एक्स्ट्रा क्रांच देने के लिए इसमें आइस पर कैबिच यानी कोवी और कैरेच यानी कालजर कर स्तमाल करेंगे वेजटबल्स सयार हो जाने पर बारी आती है सौसस की सबसे पहले हम सब्वे का सिगनिचर हनी मस्ट्र सॉस तर्यार करेंगे इसके लिए दो टेबल्सपून मस्ट्र सॉस दो टेबल्सपून हनी एक टेबल्सपून मियोनीज और एक चुट की लाल मिर्च को मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लें गर्ट की तोटकाई हैं, विद्ध हैं इसके लिए आप 2 टेबल स्पोन म्योनीस, आज़र टेबल स्पोन सुन और ऊट स्पून होट सौस, एक चोथाई टेबल स्पोन कोटी बाल मिर्च और चुटकी भर नमक कर लाईने करें सबसे आखिर में बारी आती है ब्रेट की इदर हमने एक एक्स्ट्रा लार्ज 16 इंच की ब्रेड ली है और इसे बीच में से आधा कर दिया है इसके बाद ब्रेट को होरिजॉंटली लिंद्वाइस काटके ओपिन कर लें चेड़ चीज के स्तमाल यहां पर दीकमेंड़िट हैं अलबता चीज की दूसरी किसम ज्यादा पसंद होने की सुरत में अपनी पसंद को प्रेफर करें तयार शुदा चिकिन शामिल करके सैन्विच को एक बेकिंग ट्रे में ट्रांसफर करें और चीज मेल्ट होने तक 200 डिग वेजटिबल्स के बाद दोनों सॉस को भी मुनासिब में सान्विच में शामिल करें इदर हमने स्पाइस से कैचप का भी जाफा किया है आखिर में सान्विच को बंद करें और इस पे ओलिव ओयल करें पामजान चीज और थोड़े से ड्राइट पार्स लेकर डिशन करें औ पांच मिनिट मजीद बेक कर लें लजीज स्पाइसी चिकन सैन्विच तयार है उम्मीद है पसंद आएगी आपके मश्वरों के हम मुंतजिर रहेंगे खुदा हफिज